Good afternoon, good morning and good evening. My name is Vishwadeep और आपका स्वागत करता हूं अनअकैडमी platform पे। आज के Brahmastra बैच के operating system के session में हम बात करने वाले हैं Page Replacement Policies के बारे में या एल्गोरिदम्स के बारे में। क्या होता है, लास्ट क्लास में हमने virtual memory के बारे में देखा और देखा कि हम सिर्फ वही पेजेस को मेन मेमोरी में रखते हैं जिनकी डिमांड आती है, बाकी के पेजेस होते हैं हार्ड डिस्क में। बट जब कभी अगर सीपीयू ने ऐसे पेज की रिक्वायरमेंट जनरेट की है जो कि मेन मेमोरी में नहीं है, तो उसकी रिक्वेस्ट पे वो page fault होगा और page fault जो है उसकी सर्विस के लिए operating system आता है और operating system पेज को मेन मेमोरी से, हाँ, हार्ड डिस्क से मेन मेमोरी में लेके आता है। बट अगर मेन मेमोरी में कोई फ्रेम खाली नहीं है तो क्या होगा, हमें कोई ना कोई एक फ्रेम खाली करनी पड़ेगी by removing existing page. But कौन सा, जिस पेज को हमें रिमूव करना है उसे सिलेक्ट किया जाता है बड़े स्ट्रेटेजिकली, ताकि हम उस पेज की फ्यूचर में आने वाली रिक्वेस्ट को मिनिमाइज कर सके कि page fault ना हो। तो ऐसे पेज को रिप्लेस करो जिसकी रिक्वेस्ट जो है हमारे पास कम से कम आए। बट कैसे प्रिडिक्ट किया जाएगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, हम Page Replacement की अलग-अलग पॉलिसीज देखेंगे और फिर देखेंगे कि ये रिप्लेसमेंट पॉलिसीज जो है इनके परफॉर्मेंसेस क्या हैं, कि किस तरीके से किस रिप्लेसमेंट पॉलिसी को फॉलो करने से हमें मिनिमम page fault मिलेगा। तो ये है आज के क्लास का बेसिक सा एक इंट्रोडक्शन या कह सकते हैं प्रस्तावना कि हम एग्जैक्टली क्या करना चाहते हैं इस क्लास के थ्रू, Page Replacement Policies के थ्रू। तो चलिए आइए आज का session स्टार्ट करते हैं। और session को स्टार्ट करने के पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं। मेरा नाम विश्वदीप है और मैं चैनल पे चैनल लीड काम करता हूं। अनअकैडमी platform पे भी एस प्लस Educator काम करता हूं। ये है मेरा प्रोफाइल और आप लोगों को बहुत सारी फ्री क्लासेस Unacademy platform पे और इस चैनल पे देता हूं। ये देखिए एक फ्री इनिशिएटिव हमने लॉन्च किया है मॉक टेस्ट के नाम से, ऑल इंडिया मॉक टेस्ट। अगर आप लोगों ने इसको एनरोल नहीं किया है तो कर लीजिए, फ्री है, एब्सोल्युटली फ्री है। ढेर सारे स्टूडेंट्स इसको लिखेंगे। अगला टेस्ट इस संडे को ही होने वाला है। अगर आप लोगों का प्रिपरेशन gate 23 के लिए कंप्लीट नहीं हुआ है, रिवीजन पूरा नहीं हुआ है, फिर भी टेस्ट लिखिए ताकि आप यहां से लेके यहां तक की जर्नी को जज कर सकें कि कैसे आपका रिविजन जो है आपको वहां से लेके यहां तक में मार्क्स को इंप्रूव करवाएगा। इसके लिए लिंक दे रखी है वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में और कोड अगर लगेगा तो लगा दीजिएगा VDEEP10, एनरोल कर लीजिएगा, फ्रीली है, आपको कोई पैसा इसके लिए नहीं देना है। चलिए तो आज के session में हम रिप्लेसमेंट पॉलिसीज जो हैं उसकी कुछ ही पॉलिसीज देखेंगे, कुछ पॉलिसीज आने वाले कल के session में हम देखेंगे। मैंने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि इससे ना क्वेश्चंस जो है बन सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा सा आराम से इसको पढ़ते हैं। तो कल के session में हम बची हुई पॉलिसीज देखेंगे, बट आज के session में जो पॉलिसीज हम देखने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी हैं, इसलिए धीरे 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 करके हमें स्लोली स्लोली क्या करना है, इसे पढ़ना है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का session. जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बता दीजिए कि आप लोग रेडी हैं। जल्दी से अगर आप लोग बता देंगे कि रेडी हैं तो फिर आगे का session स्टार्ट करेंगे। आपके जो भी क्वेरी क्वेश्चंस एटसेट्रा हैं अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड आप मुझसे आज साढ़े नौ बजे वाले session में पूछिएगा। नाइन थर्टी वाले session में हम बनाएँगे आपके अगले फिफ्टी डेज का प्लानिंग और आपको बताऊँगा कि आपका डेली रूटीन कैसा होना चाहिए, आपका डेली रूटीन कैसा होना चाहिए बराबर सुबह से लेकर शाम तक का वो रूटीन भी आपको आज बना के दूँगा नाइन थर्टी पीएम पे, है ना। तो कोई भी, कोई भी अगर आपके पास क्वेरी है, क्वेश्चन है, कोई आपके पास रिक्वेस्ट है, वो सारी की सारी आज नाइन थर्टी पीएम वाले session में हम डिस्कस करेंगे। चलिए तो session स्टार्ट करते हैं आज का और सीधे सीधे रिप्लेसमेंट पॉलिसीज की तरफ जाते हैं। तो page replacement आज हम देखेंगे कुछ थोड़ा कल, और फाइल सिस्टम का पार्ट हम कल देखेंगे, और उसके बाद डिस्क शेड्यूलिंग की एल्गोरिदम्स और उसके क्वेश्चंस हम सबसे लास्ट वाली क्लास में देख के और वेंसडे तक इसको पूरा फिनिश कर देंगे operating system को। चलिए तो जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था, मैं कर रहा हूं अपना प्रॉमिस पूरा पंद्रह दिन में, मतलब पंद्रह सेशंस में ये session खत्म हो जाएगा। इसके बाद फिर क्या स्टार्ट होगा वो हम आपसे डिस्कस कर लेंगे। तो virtual memory हमने देखा, virtual memory के केस में हमने देखा कि सारे प्रोसेस के पेजेस हम मेन मेमोरी में नहीं रख रहे, कुछ ही रखते हैं क्योंकि मेन मेमोरी में जगह कम पड़ गई, तो बाकी के पेजेस कहां रखे हमने, यहां पे सेकेंडरी मेमोरी में, है ना। फिर क्या हुआ, page fault हुआ। page fault हुआ तो क्या हुआ, चारों के चारों अगर यहां पे फ्रेम्स ऑक्यूपाइड हैं तो खाली फ्रेम मिलेगी नहीं, खाली फ्रेम नहीं मिलेगी तो किस पेज को कहां लेके आए, किस फ्रेम पे से कोई पेज को रिप्लेस करें, इसके लिए रिप्लेसमेंट पॉलिसीज होती हैं। देखिए ये है कुछ पॉलिसीज जिन नाम, एक है first in first out FIFO, फिर है optimal पॉलिसी, फिर है लीस्ट रिसेंटली यूज, फिर है मोस्ट रिसेंटली यूज, फिर है लास्ट इन फर्स्ट आउट, फिर है least frequently used, most frequently used, और लास्ट इन फर्स्ट आउट भी। अच्छा ये सेम टू सेम मैंने वापस से लिख दिया। और एक सेकेंड चांस एल्गोरिदम भी होती है जो हमारे सिलेबस में नहीं है। चलिए एक एक करके इनको देखते हैं। इंपॉर्टेंट जो पॉलिसीज हैं वो हैं एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फ्रीक्वेंसी वाली एल्गोरिदम्स यूजुअली आती नहीं है, ये पांच एल्गोरिदम्स इंपॉर्टेंट है, फीफो, लीफो, एलआरयू, एमआरयू और optimal. ये है पांच एल्गोरिदम्स जो इंपॉर्टेंट हैं, इनको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, बराबरी से पढ़ेंगे। चलिए आज का session में पहला फीफो पॉलिसी। फीफो पॉलिसी क्या कहती है, इसका डिटेल हम पहले देखते हैं। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया वो पहले गया।
सिंपल सी बात है, जो पहले आया वो पहले गया, जो मेन मेमोरी में पहले आएगा पेज वो पहले जाएगा। सो, इसमें किसको रिप्लेस करेंगे पेज को? Replace the page which comes in main memory, which comes in main memory first. तो जो मेन मेमोरी में पेज पहले आता है वो मेन मेमोरी से पहले बाहर जाएगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। देखिए, मुझे उम्मीद है आपने से काफी सारे लोगों ने ये एल्गोरिदम्स पहले पढ़ी होंगी, समझी भी होंगी, बट मैं उम्मीद आपकी जो एक्सपेक्टेशन अपने आप से है उससे कहीं ज्यादा करता हूं, और वो ये है कि अगर आपको ये मेथड आती है तो मेरा क्वेश्चन ये है कि कितने टाइम में आप इसका एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, पांच मिनट, एक मिनट, ये डिफाइन करेगा कि आपकी रैंक क्या आएगी। अगर आप दो मिनट के पहले पहले सॉल्व कर दोगे क्वेश्चन को तो आप टॉपर में, अगर नहीं आप तीन मिनट चार मिनट ऐसे क्वेश्चन के लिए भी लेते हो जिसमें मेथड के अलावा और कुछ भी अप्लाई नहीं करना है, मतलब इसकी प्रैक्टिस की आपको खूब जरूरत है। क्वेश्चन बन जाना और क्वेश्चन क्विकली बनने में बहुत डिफरेंस है, और जो क्वेश्चन क्विकली बनाएगा वो टॉपर में रहेगा। ये मैं हर बार हर सेशन में कितनी बार बोलूंगा यार। तो क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है, खूब सारी कॉन्सेंट्रेशन लगाना है। तो ये मेथड पहले सीख लेते हैं, उसके बाद फिर एक आध दो क्वेश्चन से प्रैक्टिस भी कर लेंगे। तो फीफो में हमने एक एग्जाम्पल लिया कि हमारे पास तीन फ्रेम्स हैं मेन मेमोरी के अंदर, फिर सारी की सारी इनिशियली एम्प्टी है, और पेज रेफरेंस सीक्वेंस ये दे रखा है कि पहले सीपीयू ने रिक्वेस्ट की है पेज नंबर वन की, फिर टू की, फिर थ्री की, फिर फोर की, फिर one two five, one two three four five. इस सीक्वेंस में इन पेजेस की रिक्वेस्ट आई है। अब बताओ कि कितने नंबर ऑफ page fault होंगे, इसको फुलफिल करवाओ। चलो तो पहले एक एक करके देख लेते हैं। सारी फ्रेम्स एम्प्टी हैं। पहली बार में रिक्वेस्ट आया वन का। अब बताओ क्या वन मेन मेमोरी के अंदर है, यस और नो? नहीं है सर। अगर मेन मेमोरी के अंदर नहीं है तो page fault होगा, ऑफ कोर्स होगा। तो page fault हुआ, वन मेन मेमोरी के अंदर आ गया page fault लेके। फिर टू की रिक्वेस्ट आई, जब टू की रिक्वेस्ट आई तो उस टाइम पे सिर्फ एक ही पेज मेन मेमोरी के अंदर था, वन, पेज टू नहीं है। page fault हुआ, हाँ जी हुआ, मैंने टिक मार्क कर दिया page fault के लिए। और टू के टाइम पे हम टू को मेन मेमोरी में लेके आएंगे। अभी हमारे पास खाली फ्रेम है, फ्रेम खाली है तो दूसरी खाली फ्रेम में टू को भी लेके आ गए, रिप्लेसमेंट की कोई जरूरत नहीं लगी। रिप्लेसमेंट की जरूरत तो तब लगेगी ना जब हमारे पास खाली फ्रेम ना बचे। अभी था, एक खाली थी, वन को ले आए, दूसरी भी खाली थी, टू को ले आए, तीसरी नेक्स्ट रिक्वेस्ट आई थ्री की, ये भी एम्प्टी है, आ, मतलब मेन मेमोरी में है नहीं तो page fault तो होगा। जी हाँ होगा, बिल्कुल होगा। page fault के केस में मेन मेमोरी में लेके आएंगे पेज को, पेज नंबर थ्री भी आ जाएगा, उसके लिए भी जगह खाली है, ले आए।
अब क्या करेंगे? अब नेक्स्ट रिक्वेस्ट आई फोर की, क्या page number four main memory के अंदर है? नहीं है सर। क्या page fault होगा? अरे हाँ ना, कुछ तो बोल भाई, होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, page fault हो गया। अब page fault अगर हुआ तो हमें अब एम्प्टी फ्रेम नहीं मिल रही, कोई एम्प्टी फ्रेम है? नहीं है सर। अब क्या करें? अब हमें रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। पॉलिसी क्या है? फीफो पॉलिसी है। फीफो क्या कहता है कि सर जो पेज पहले आया था उसे रिप्लेस करो। कौन आया सबसे पहले? आप बोलोगे सर आप हमारे से पहले आ गए थे इस दुनिया में। अरे मैं बर्थडे की बात नहीं कर रहा, इस पेज की बात कर रहा हूं। यहां इन तीनों में जो अभी करंटली मेन मेमोरी के अंदर हैं उनमें से तीनों में से पहले मेन मेमोरी में कौन आया? अभी अवेलेबल है वन टू थ्री। इन तीनों में से सबसे पहले मेन मेमोरी में कौन आया था? वन आया था सबसे पहले। तो वन को रिप्लेस करके फोर को लेके आओ। वन को रिप्लेस किया, फोर को लेके आ गए। ये आपके पास सिनारियो बना फोर के बाद। अब रिक्वेस्ट आई फिर से वन की, वन अभी अभी हटाया और उसकी रिक्वेस्ट आ गई। अब रिक्वेस्ट आ गई तो क्या करेंगे? बोलेंगे भैया क्या कि page fault हो गया, वन तो है नहीं मेन मेमोरी के अंदर, page fault हो गया। हाँ जी, अब page fault हुआ, हमारे पास खाली फ्रेम तो है नहीं, एक पेज को रिप्लेस करना पड़ेगा। देखो चार दो तीन, फोर अभी अभी यहां आया था, टू यहां आया था, थ्री यहां आया था। बताओ तीनों में से सबसे पहले कौन आया? टू। तो टू को रिप्लेस करो, कौन रिप्लेस करेगा? वन। तो ये, ये वाले पेजेस आपके पास रह जाएंगे मेन मेमोरी के अंदर। फिर रिक्वेस्ट आई टू की, टू पेज मेमोरी में नहीं है, फॉल्ट होगी, हो गई। अब किसको रिप्लेस करें? जो पेज सबसे पहले आया उसको रिप्लेस करो। फोर यहां आया था, वन वापस यहां आया था। देखो वन अभी जब आया तब वापस कब आया? यहां आया। थ्री उसके पहले आ चुका था, थ्री पहले आ चुका था, उसके बाद वन यहां आया, चार यहां आया। आप नहीं बोलोगे सर यहां वन तो आ गया था ना, वन आ गया था वापस चले गया था, तो वापस कब आया? अभी करंट सिनारियो में वापस कब आया? यहां। तो वन को रिप्लेस नहीं करेंगे, थ्री को रिप्लेस करेंगे, टू से, टू से रिप्लेस करेंगे थ्री को, तो ये आपके पास पेजेस रहेंगे मेन मेमोरी के अंदर। फिर रिक्वेस्ट आई फाइव की, फाइव के लिए page fault तो होगा क्योंकि वो मेन मेमोरी में है नहीं। अब फाइव फॉल्ट हुआ तो चेक किया कि तीनों में से किसको रिप्लेस करेंगे, कौन सा पेज सबसे पहले आया था? थ्री, अरे टू तो यहां आया, वन यहां आया, फोर यहां आया, तो कौन पहले आया? फोर आया पहले, फाइव से फोर को रिप्लेस कर दो, फाइव वन और टू। अब पेज नंबर वन की रिक्वेस्ट आई, अरे ये तो है हमारे पास, तो ये हिट हो जाएगा। फिर टू की रिक्वेस्ट आई, वो भी है हमारे पास, फिर से हिट हो गया। फिर थ्री की रिक्वेस्ट आई, थ्री है नहीं है, फॉल्ट हुआ, हुआ, किसको रिप्लेस करेंगे? हम चेक करेंगे कि कौन कब आया। पांच यहां आया, वन यहां आया, टू यहां आया, टू यहां, पांच यहां, वन यहां, वन पहले आया, वन पहले आया, इन तीनों में से वन सबसे पहले मेन मेमोरी के अंदर आया था, तो इसको रिप्लेस करेंगे। वन को रिप्लेस करेंगे किससे? थ्री से।
फिर फोर की रिक्वेस्ट आई, फोर है नहीं है, page fault होगा, बिल्कुल होगा। अब क्या करेंगे, अब page fault अगर हुआ है तो हम देखेंगे कि कौन से पेज को रिप्लेस करें। थ्री यहां यहां आया अभी अभी, फाइव यहां आया था, टू यहां आया था। एंटर कौन किया सबसे पहले, टू। टू इन तीनों में से सबसे पहले मेन मेमोरी में आया था, फोर उसको रिप्लेस करेगा, तो फोर रिप्लेस करके थ्री टू को हटा देगा। रिक्वेस्ट आई फाइव की, हिट हो गया। बताओ कितने नंबर ऑफ page fault हुए, one two three four five six seven eight और नाइन, नाइन page fault हुए हैं टोटल। तो नंबर ऑफ page fault अगर हम लिखेंगे यहां पे, यहां लिख देता हूं नंबर ऑफ पेज फॉल्ट्स, तो कितना आया, नाइन। अच्छा, number of page fault nine आए, टोटल रेफरेंसेस कितने हुए, चार चार आठ बारह, बारह में से नो फॉल्ट हुए, हिट कितने हुए, थ्री। तो नंबर ऑफ पेज हिट अगर कोई पूछेगा तो क्या बोलोगे, नंबर ऑफ पेज हिट हुआ है हमारे पास थ्री, नाइन हुआ है फॉल्ट। अच्छा एक बात बताओ, page fault रेशियो कितना है, page fault रेट कितना है, page fault रेट कितना आया सर, आपने नाइन page fault लिए हैं टोटल आउट ऑफ ट्वेल्व। अच्छा page fault रेट अगर ये है तो हिट रेट कितना आया सर, हिट रेट आया थ्री आउट ऑफ ट्वेल्व। ये देख लो जो मैंने रेशियोज लिखे हैं वो समझ में आए कि ना आए, और अगर आ गए हैं तो session को लाइक करना मत भूलो यार, session को लाइक कर दो। क्या बात है, एक्टिव पार्टिसिपेशन, इसी का ही तो मजे हैं यार। इनमें ना कंफ्यूजन बहुत होता है, तो जब तक आप दो चार क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे ना तब तक समझ नहीं आएंगे, मजा नहीं आएगा, आपको ना क्लैरिटी नहीं मिलेगी और कहां कहां किस क्वेश्चन में आप कैसे कैसे फंस सकते हो ये नहीं पता चलेगा। तो परसेंटेज के अकॉर्डिंग परसेंटेज में भी निकाल सकते हो कि हिट रेट कैसे क्या आएगा, मिस रेट या फॉल्ट रेट कितना आया है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं और इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि आपके पास नंबर ऑफ फ्रेम्स हैं चार और सारी की सारी एम्प्टी है और यही पेज रेफरेंस सीक्वेंस है। अब बताओ page fault कितने आएंगे, गिनो जरा, आप खुद सॉल्व करो, सॉल्व करिए जरा।
टेन फॉल्ट हुए, दो पेज हिट हुए, दो आंसर ही आए अभी तक, बाकी लोगों का क्या आंसर है भैया बताओ। चलो सबसे पहले रिक्वेस्ट आई वन की, सारी एम्प्टी है, तो एक तो आपके पास page fault हुआ, वन को लेके आ गए, आपके पास कोई रिप्लेसमेंट नहीं आया। टू की रिक्वेस्ट आई, लेके आ गए, page fault के साथ थ्री की रिक्वेस्ट आई, वो भी नहीं है तो page fault हुआ, है ना। मैं यहाँ पे लेके नहीं आया बट चार फ्रेम्स दे रखी हैं, तो चार के साथ में चार को भी लेके आ गए, वन टू थ्री फोर हमारे पास हो गया, चार फॉल्ट हुए, वन के साथ कोई फॉल्ट नहीं, टू के साथ कोई फॉल्ट नहीं, हिट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, पांच, पांच की रिक्वेस्ट आई, फाइव की रिक्वेस्ट आई, तो क्या करेंगे, फाइव की रिक्वेस्ट आई तो हम देखेंगे फाइव मेन मेमोरी में नहीं है अभी, वन टू थ्री फोर ही है, फॉल्ट होगा, बिल्कुल होगा। फॉल्ट किसको रिप्लेस करेंगे, जो सबसे पहले आया, वन टू थ्री फोर में से सबसे पहले आया था वन, तो वन रिप्लेस होके फाइव की जगह पे फाइव आ जाएगा, वन की जगह पे फाइव टू थ्री फोर, वन हट गया, page fault होगा इसकी रिक्वेस्ट पे। वन किसकी जगह आएगा, फाइव यहां आया, फोर यहां, थ्री यहां, टू यहां, तो टू रिप्लेस हो जाएगा वन से। ये मेन मेमोरी में चार पेजेस, टू की रिक्वेस्ट आ गई। अब टू की रिक्वेस्ट आ गई, टू को page fault होगा क्योंकि वो है नहीं, अभी अभी रिप्लेस हुआ। अब वो किसकी जगह लाके आएंगे, वन यहां आया, फाइव यहां आया, फोर यहां आया, सबसे पहले आया था थ्री, तो थ्री की जगह पे टू लेके आएंगे। फिर रिक्वेस्ट आ गई थ्री की, इसका भी page fault हुआ, इसने फोर को रिप्लेस कर दिया। अब ये कैसे हुआ आप देख सकते हो, फाइव टू यहां एंटर हुआ, वन यहां, फाइव यहां, फोर यहां, तो फोर ही रिप्लेस होगा थ्री से। अब फोर रिप्लेस हुआ थ्री से, इसने फिर page fault कर दिया फोर की रिक्वेस्ट पे। अब क्या करेंगे, फोर की रिक्वेस्ट पे अगर page fault हुआ तो फाइव को रिप्लेस करेंगे। क्यों? क्योंकि थ्री टू वन तो यहां आया है, फाइव सबसे पहले आया था, बहुत देर से मेन मेमोरी में है, तो इसको हम रिमूव करेंगे फोर को, फोर को अगर रिमूव करेंगे, आ, फोर को लेके आएंगे फाइव की जगह। फिर नेक्स्ट रिक्वेस्ट आई हमारी फाइव की, फिर page fault हो गया। Page fault हुआ तो क्या हुआ, इसने फोर को रखा, थ्री को रखा, टू को रखा, वन को रिप्लेस कर दिया, तो फोर फाइव टू और थ्री ये पेजेस आपके पास मेन मेमोरी में रह जाएंगे। Page fault कितने आए, बारह में से दो हिट हुए, बाकी के page fault हो गए। तो page fault, number of page fault अगर गिनेंगे तो आ गए टेन।
थोड़ा ऑब्जर्व करते हैं। हमारे पास मेन मेमोरी में तीन ही फ्रेम्स थी, इसी सेम सीक्वेंस के लिए हमने नो page fault रखे। बट एक तो सिंपल सी बात है कि अगर हम ज्यादा मेन मेमोरी स्पेस बढ़ाएँगे तो नंबर ऑफ page fault तो कम होने चाहिए, नहीं हो तो कम से कम नाइन ही रहे, कम बढ़े तो ना, पर बढ़ गए, गलत बात। मैंने मेन मेमोरी में स्पेस बढ़ा दी कि हम ज्यादा से ज्यादा फ्रेम रख पाए, तो भी page fault बढ़ गए, गलत बात है ये। जी हाँ, ये एक प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को कहते हैं बेलेडीज अनॉमली। ये बेलेडीज अनॉमली होती क्या है? बेलेडीज अनॉमली कहती है कि कभी-कभी, हमेशा ऐसा नहीं होता, कभी-कभी कुछ ऐसे पेज के रेफरेंस की सीक्वेंस होती है जिन रेफरेंस की सीक्वेंस को अगर हम फुलफिल करें तो फ्रेम्स बढ़ाने पे page fault बढ़ जाते हैं, जबकि होना नहीं चाहिए। यूजुअल केस क्या है, पेज बढ़ाने पे या फ्रेम्स बढ़ाने पे page fault कम होने चाहिए, बट कुछ रेफरेंस सीक्वेंस ऐसी है, जैसे कि ये वाला एग्जाम्पल था कि ये पेज रेफरेंस सीक्वेंस ऐसी थी जिसकी वजह से, सीक्वेंस की वजह से नंबर ऑफ page fault बढ़ गए। बट ये तभी होता है जब फीफो की एल्गोरिथम लगाई है, फीफो के अलावा और कहीं नहीं होता। ये बेलेडीज अनॉमली कहां होता है? फीफो में होता है। कहां होता है? फीफो में होता है। होता क्या है कि फॉर सम पेज रेफरेंस सीक्वेंसेस, कुछ पेज रेफरेंस सीक्वेंसेस के लिए increasing the number of frames may increase number of page faults, जैसा कि अभी हमने ऑब्जर्व किया कि नंबर ऑफ page फॉल्ट्स बढ़ जाते हैं अगर हमने फ्रेम्स इंक्रीज की। होना नहीं चाहिए, उल्टा होता है, बट हो नहीं रहा ऐसा, गड़बड़ है। गड़बड़ क्या है? ये बेलेडीज अनॉमली। अनॉमली का वर्ड मीनिंग ही होता है प्रॉब्लम। तो ये एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की कुछ साइंटिस्ट ने, हमें दी, बुक में लिख के हम पढ़ रहे हैं। कहां पे होती है बेलेडीज अनॉमली? फीफो में होती है। FIFO suffers from it. First in first out page replacement policy suffers from Bélády's anomaly.
ठीक है, याद रखेंगे, याद रखिएगा। एक थियोरेटिकल क्वेश्चन आया था काफी सालों पहले gate में, Belady's anomaly, which scheduling algorithm, which page replacement algorithm suffers from this. चलिए, तो हमें page fault को कम से कम करना है ताकि हिट बढ़े, हिट बढ़े तो हमारा जो परफॉर्मेंस है डिस्क का वो इंक्रीज हो, और उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके लिए हमें और दूसरी एल्गोरिदम लगानी पड़ेगी। बट फीफो का अगर एडवांटेज की बात करें तो एक तो सिंपल है इंप्लीमेंट करने के लिए, क्योंकि सिंपल सी बात है यार, आप एक क्यू मेंटेन करो, क्यू से काम हो जाएगा। क्यू से काम हो जाएगा कि जो पेज जब वक्त, जिस वक्त पे एंटर हो रहा है मेन मेमोरी में, उसकी इंफॉर्मेशन रख दो। किसमें? उस क्यू में। operating system में क्यू मेंटेन करेगा, जिस, जिस भी पर्टिकुलर पेज का नंबर क्यू में सबसे आगे आगे आ गया उसको निपटा दो, बस सिंपल सा केस है। ओवरहेड भी कम रहेगा, किसका? कि किस पेज को रिप्लेस करना है इसको सर्च करने का, क्योंकि क्यू में सबसे आगे आगे जो पेज है बस उसी पेज को रिप्लेस करना है। तो क्यू मेंटेन कर लो, इंसर्शन करो तो एंड से करो, सबको पता है क्यू क्या होती है, सबसे एंड से लास्ट में इंसर्शन कर दो रियर एंड में, और डिलीशन करते वक्त जब पेज को रिप्लेस करना है तो सबसे पहला पहला पेज रिप्लेस कर दो। तो क्या आपको टाइम लगेगा सर्च करने में कि कौन सा पेज रिप्लेस करना है? नहीं, फ्रंट में जो पेज है उसको रिप्लेस कर दो, काम खत्म, है ना। तो ओवरहेड कम रहेगा, किसको? To search which page to be replaced. ये लो ओवरहेड किसका है? To find page to be replaced, किस पेज को रिप्लेस करना है इसको फाइंड करने के लिए टाइम कम लगेगा। डिसएडवांटेज क्या है? परफॉर्मेंस पुअर होता है। पुअर परफॉर्मेंस का मतलब नंबर ऑफ page फॉल्ट्स काफी होते हैं, high page fault rate, page fault का रेट जो है बहुत हाई होता है, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होता है। Does not consider the frequency of use और last used time, simply replaces the oldest page. इसमें इससे कोई मतलब नहीं है कि किस पेज को हमने कितनी बार यूज किया है या अभी अभी यूज किया है या यूज नहीं किया हुआ है, उससे कोई मतलब नहीं, जो पहले आया था उसको निपटाने का है बस। तो ये कंसीडर कुछ नहीं करता है पेज के बिहेवियर को, है ना। फिर सफर्स फ्रॉम बेलेडीज अनॉमली, अलग अलग प्रॉब्लम है इसकी, इसलिए हम इसको प्रैक्टिकली ज्यादा यूज करते नहीं है। फिर एक आता है optimal पॉलिसी। optimal पॉलिसी क्या कहता है? optimal पॉलिसी बहुत अच्छा एल्गोरिदम है, बट उसके पहले आप फीफो का एक क्वेश्चन सॉल्व करके मेरे को इसका आंसर बता दो जल्दी से।
बताओ आंसर बता दो जल्दी से, सॉल्व कर लो इसको। बहुत इजी सा प्रश्न है, बहुत जल्दी सॉल्व भी हो जाएगा आपसे। एक ही आंसर आया, बाकी लोग क्या भाई? हर्ष का आंसर आया है, बाकी लोगों का क्या है? डी। चलिए देखते हैं। ये है request. A main memory can hold 3 page frames and initially all of them are vacant. तीन पेज फ्रेम्स हो सकती हैं मेन मेमोरी के अंदर और तीनों की तीनों एम्प्टी हैं। Consider the following stream of page request. Page request की स्ट्रीम है, फीफो रिप्लेसमेंट पॉलिसी है, हिट रेशियो बताना है, page fault रेशियो नहीं है, हिट रेशियो है। ठीक है, चलिए तो 11 रिक्वेस्ट है हमारे पास यहाँ पे। जी हाँ, 11 रिक्वेस्ट है, एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले आया रिक्वेस्ट 2। 2 के लिए page fault होगा क्योंकि वेकेंट थी सारी की सारी फ्रेम्स। फिर 3, इसको भी हम page fault के थ्रू यहां लेके आ जाएंगे और हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि एम्प्टी है स्पेसेस। इस 2 के लिए हमारे पास हो गया हिट। फिर 4 आया, page fault आया क्योंकि है नहीं मेन मेमोरी में, और इसको हम एम्प्टी फ्रेम पे 4 यहां लेके आ गए। फिर आया 6, 6 page fault होगा, जी हाँ बिल्कुल होगा क्योंकि वो मेन मेमोरी में नहीं है। अब किसको रिप्लेस करें, जो पहले आया उसको रिप्लेस करो क्योंकि आप एम्प्टी फ्रेम तो बची नहीं। तो 6 को हम यहां लेके आएंगे 2 की जगह पे क्योंकि वो सबसे पहले आया था यहां पे। अब 2 रिप्लेस हुआ, नेक्स्ट रिक्वेस्ट आ गई 2 की, तो अब 2 page fault क्रिएट करेगा, कॉज करेगा, बिल्कुल करेगा, और उस पर हम किसको रिप्लेस करेंगे, जो सबसे पहले आया था। 6 अभी अभी आया, 3 यहां आया, 4 यहां आया, तीन, तीन यहां पे आ गया था। 3 को रिप्लेस करो 5 से, तो 3 को रिप्लेस करेंगे 5 से, हो गया। अब नेक्स्ट रिक्वेस्ट आई 6 की, ये हिट हो गया सर। फिर आई रिक्वेस्ट 1 की, अब 1 किसकी जगह पे आएगा, 4 की जगह पे आएगा क्योंकि 4 सबसे पहले आया था, तो 1 page fault हुआ फाइव और सिक्स एज इट इज. अब फोर की रिक्वेस्ट आई, वो है नहीं, तो सिक्स को रिप्लेस करेंगे क्योंकि वो सबसे पहले पहले आया था। फोर फाइव वन। अब सिक्स के लिए फिर से page fault हो गया, तो सिक्स किसकी जगह आएगा, फाइव की जगह आ जाएगा, फोर सिक्स और वन। चलो तीन टाइप के क्वेश्चन यहां से पूछे जा सकते हैं बेसिक वाले। एक page fault कितने हुए, दूसरा रेट पूछा जा सकता है page fault का या हिट रेशियो, तीसरा टाइप का क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि कौन सा पेज मेन मेमोरी में है और कौन सा नहीं। तो आपको आखिरी में जो आखिरी में पेज मिलेंगे उनके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हो कि पेज नंबर वन मेन मेमोरी में है कि नहीं, सिक्स है कि नहीं है, फोर है कि नहीं है, थ्री है कि नहीं है, टू है कि नहीं है, एटसेट्रा। तो आप आसान, आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे, बिल्कुल दे पाएंगे। क्या पूछा है, हिट रेशो, दो बार का हिट हुआ है सर ग्यारह में से, तो इलेवन में से टू बार का हिट, टू टाइम्स हिट हुआ है, डी इज करेक्ट। यहां पे लिख देंगे हिट रेशियो जो है हमारा वो आया टू बाय इलेवन। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। अंजलि जी, वर्षा जी, अभय, हर्ष, बहुत अच्छा। नेक्स्ट पढ़ते हैं optimal पॉलिसी। क्या होती है optimal पॉलिसी? ये कहती है कि हम कोशिश करते हैं page fault को मिनिमम रखने की, पर कैसे? page fault को मिनिमम रखने के लिए हमें सबसे पहले यह देखना पड़ेगा कि फ्यूचर में किस पेज की कब कब रिक्वेस्ट आएगी। जिस पेज की रिक्वेस्ट अभी अभी रिसेंट में आएगी, एकदम नजदीक नजदीक में, उसको रख लो। जो पेज की रिक्वेस्ट कभी आएगी नहीं फ्यूचर में या फिर बहुत देर के बाद आएगी, उसको हटा दो, ताकि रिसेंट में जो जो रिक्वेस्ट आए उनके लिए हिट होता रहे और page fault मिनिमाइज हो पाए। तो optimal पॉलिसी क्या करती है, page fault को मिनिमाइज करने की कोशिश करती है by checking out the future references कि कौन से पेज की फ्यूचर में कब रिक्वेस्ट आएगी। जिस पेज की रिक्वेस्ट बहुत देर के बाद आएगी या आएगी ही नहीं, उसको रिप्लेस कर दो, और जिस पेज की रिक्वेस्ट रिसेंट फ्यूचर में या नियर फ्यूचर में है उसको रख लो। तो हम यहां पे किस पेज को रिप्लेस करेंगे इसका डेफिनेशन लिख देते हैं। optimal पॉलिसी में रिप्लेस अ पेज और replace the page which is not going to be referred for longest period of time in future. Future में जो बहुत लंबे टाइम तक यूज नहीं होगा उस पेज को रिप्लेस कर दो। ठीक है, वर्षा साहू जी कहती हैं कि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। जी हाँ, ऑफ कोर्स। कैसे पता चलेगा सीपीयू को कि पेज नंबर थ्री ही रिक्वेस्ट होगा, इसके बाद पेज नंबर फाइव आएगा? फ्यूचर किसने देखा है? सीपीयू डेफिनेटली ये वो वाला सीपीयू तो है नहीं जो रोहित ने बनाया था क्रिश मूवी में या कोई मिल गया मूवी में, है ना। क्रिश मूवी थी ना जिसमें रोहित ने एक ऐसा कंप्यूटर बनाया था जो फ्यूचर देख सके, और ये कंप्यूटर हमारे पास तो है नहीं, तो हमारा कंप्यूटर फ्यूचर देख नहीं सकता। अगर हमारा कंप्यूटर फ्यूचर नहीं देख सकता है तो फिर क्या हम पेज रेफरेंस के फ्यूचर वाले रेफरेंसेस देख पाएँगे, प्रिडिक्ट कर पाएँगे? नहीं। इसकी वजह से ये प्रैक्टिकली तो पॉसिबल नहीं है, बट फिर भी क्यों यूज करते हैं? ये हमारा बेंचमार्क बनती है कि हम प्रैक्टिकली जिन भी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट कर पाए उन पॉलिसीज में क्या हमारा page fault रेट इस optimal पॉलिसी के अराउंड आएगा। अगर आएगा तो वो पॉलिसी बहुत अच्छी है, क्योंकि ये है बेंचमार्क। क्यों है बेंचमार्क? क्योंकि it provides minimum page faults across all the algorithms. जितनी भी एल्गोरिदम्स हैं उनमें से सब में से सबसे कम page faults ये देता है। तो हमारा एक पॉइंट यहां पे बनेगा, provides minimum number of page faults. तो अगर कभी क्वेश्चन में आपको पॉलिसी नहीं दे रखी हो और खाली बोला है कि आप मिनिमम page fault कितने हो सकते हैं बताओ, तो आप बिना सोचे समझे, मतलब सोच समझ के ऑफ कोर्स, पर ज्यादा दिमाग ना लगा के और optimal पॉलिसीज पिक करके और आंसर निकाल देना, काम खत्म। ठीक है, चलिए अब इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। यही पेज रेफरेंस सीक्वेंस जो थोड़ी देर पहले हमने देखा था, इसी को यूज कर लेते हैं। और हमारे पास पेज फ्रेम्स है थ्री, सारी इनिशियली एम्प्टी है, यही रिक्वेस्ट की हमारे पास में रेफरेंस है। एक बार इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले तो वन की रिक्वेस्ट आई, page fault हुआ क्योंकि था ही नहीं, वन को लेके आ गए खाली फ्रेम में। टू की रिक्वेस्ट एम्प्टी फ्रेम में इसको भी लेके आ गए। थ्री की request page fault empty frame में इसको भी लेके आ गए। अब, अब क्या करें, अब ये है कि रिक्वेस्ट नंबर फोर के लिए क्या करेंगे। रिक्वेस्ट नंबर फोर के लिए हम page fault तो करेंगे, पर अब फ्यूचर देखेंगे कि ये जो प्रेजेंट है तीन, इनमें से किसकी रिक्वेस्ट कब आएगी। वन की यहां, टू की यहां, थ्री की रिक्वेस्ट कहां, यहां बहुत देर बाद है। जिनकी अभी अभी रिक्वेस्ट है उनको रखो, जिसका रेफरेंस बहुत देर के बाद है उसको रिप्लेस कर दो। थ्री को रिप्लेस करेंगे फोर से, तो वन, टू और फोर। अब उससे क्या हुआ, वन के लिए कोई page fault नहीं आया, टू के लिए भी कोई page fault नहीं आया, फाइव आया। फाइव आया तो फिर से हमने चेक किया मेन मेमोरी में कौन है, one two four, page fault तो होगा बट वन टू फोर में से किसका रेफरेंस कब है, वन का यहाँ, टू का यहाँ, फोर का बहुत देर के बाद है। फोर का अगर बहुत देर के बाद है तो फोर को रिप्लेस कर दो, जो फ्यूचर में ज्यादा देर तक यूज नहीं होगा उसको रिप्लेस करेंगे। वन टू को रख के फोर को रिप्लेस करके फाइव ले आए, ये आ गया, फाइव ले आए। हाँ यहां लिखना पड़ेगा वन टू और फाइव। अब वन के लिए कोई page fault नहीं, एज इट इज तीन पेज रह जाएंगे, टू के लिए कोई page fault नहीं, एज इट इज तीन पेज रह जाएंगे। अब थ्री के लिए देखा, वन का रिक्वेस्ट है ही नहीं, टू का रिक्वेस्ट है ही नहीं, फाइव का रिक्वेस्ट है, तो किसको रिप्लेस करेंगे, फाइव को रखेंगे, वन और टू में से किसी को भी रिप्लेस कर सकते हैं। अब अगर किसी को भी रिप्लेस कर सकते हैं इस थ्री के लिए तो किसको करेंगे? अगर आपके पास किन्हीं पेजेस की रिक्वेस्ट नहीं है तो हम फिर फीफो लगाएंगे। अगर फ्यूचर रेफरेंसेस नहीं है तो फीफो लगाओ between three and four, between one and two. One and two के लिए फीफो लगाओ, इन दोनों में से पहले मेन मेमोरी में जो आया था उसको रिप्लेस करेंगे। मेन मेमोरी में पहले कौन आया था, वन, टू या फाइव? फाइव को तो नहीं रिप्लेस करेंगे, वन और टू में ही टाई है कि दोनों का रिक्वेस्ट ही नहीं है फ्यूचर का। फ्यूचर का रिक्वेस्ट अगर नहीं है तो इन दोनों में से जिसको रिप्लेस करेंगे वो वो होगा जो पहले आया था। Tie breaker is FIFO. FIFO के अकॉर्डिंग वन को रिप्लेस करके थ्री को लेके आएंगे। फिर चार की रिक्वेस्ट आई, page fault आया, बिल्कुल आ गया। अब क्या करेंगे, पांच को तो रखेंगे क्योंकि ये रेफरेंस में है। अब तीन और दो में से किसी एक को रिप्लेस करेंगे, किसको, टू को करेंगे। क्यों, फीफो अभी तो बोला मैंने कि अगर थ्री और फोर, टू का कोई रेफरेंस नहीं है फ्यूचर का, तो जिसका रेफरेंस नहीं है फ्यूचर का उन दोनों में से या उनमें से सारों में से सारे में से जो पेज सबसे पहले आया मेन मेमोरी में उसको रिप्लेस कर दो। तो पहले रिप्लेस करेंगे किसको, टू को। फिर फाइव के लिए page fault नहीं होगा। कितने फॉल्ट हुए, एक दो तीन चार पांच छह सात, number of page faults seven. देख सकते हो फीफो में नाइन आए थे, यहां पे सेवन आया है, कम है, दो कम है डेफिनेटली। आज सीओए का क्लास नहीं हुआ बेटा, आज सीओए का क्लास नहीं हुआ है, कल होगा। कल हम कैश मेमोरी के एक दो क्वेश्चन, पाइपलाइनिंग के एक दो क्वेश्चन और फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन के एक दो क्वेश्चंस करेंगे। एक दो मतलब देखेंगे कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो सकते हैं कल, है ना। चलिए बढ़े आगे, बढ़ते हैं और optimal पॉलिसी के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करते हैं। तो optimal पॉलिसी में एक तो इजी टू इंप्लीमेंट है, है ना, आराम से इजीली इंप्लीमेंट हो जाएगी, ठीक है। फिर simple data structure are used to implement this, but But, but, but highly efficient is the most biggest advantage of this. Highly efficient क्यों? क्योंकि ये minimum number of page faults देता है, minimum number of page faults, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है? Requires future knowledge of the program, program के फ्यूचर का नॉलेज चाहिए, इसलिए प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है कि प्रोग्राम कैसे रन होगा, कौन-कौन से पेजेस की रिक्वेस्ट किस सीक्वेंस में आएगी, कैसे पता चलेगा, तो प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। और दूसरा है टाइम कंज्यूमिंग। ये कोई मुझे एक्सप्लेन कराएगा कि ये टाइम कंज्यूमिंग क्यों है? कोई मुझे एक बार प्लीज एक्सप्लेन करके बताओ ये, अगर आपको समझ में आता है कि ये टाइम कंज्यूमिंग है तो क्यों है, अगर कोई बता सकता है तो, वरना मैं तो बताऊँगा ही, ऑफकोर्स मेरा तो काम है। देखो टाइम कंज्यूमिंग इसलिए है क्योंकि इसमें मुझे सर्च करना पड़ेगा हर एक पेज को फ्यूचर के रेफरेंसेस में। जैसे कि यहाँ पे हमने 4 के लिए किसी पेज को रिप्लेस करना था तो 1 2 3 को फ्यूचर रेफरेंसेस में सर्च किया, 1 कहाँ मिला, 2 कहाँ मिला पहले, 3 कहाँ मिला, तो सर्च करना पड़ेगा ना बाकी के सारे रेफरेंसेस में कि 1 कहाँ है, 2 कहाँ है, 4 कहाँ है या 3 कहाँ है। तो फ्यूचर रेफरेंसेस देखने के लिए अगर हमारे पास लेट्स से रेफरेंसेस हैं तो सर्च करना पड़ेगा ना कि 1 कब रेफर, रेफर होगा, 2 कब और 4 कब या 3 कब। तो इनको चेक करने के लिए या सर्च करने के लिए टाइम तो लगेगा। अगर आपके पास ऐसे 50 रेफरेंसेस हैं तो 50 रेफरेंसेस को सीक्वेंशियली देखना पड़ेगा कि रिक्वेस्ट ऑफ 1 कहाँ है, 2 कहाँ है और 3 कहाँ है, तब जाके पता चलेगा कि कौन सा पेज ऐसा है जो बहुत देर बाद रेफर हो रहा है, उसको रिप्लेस करना है, राइट। तो जो पेज को रिप्लेस करना है उसको सर्च करना है अगर फ्यूचर रेफरेंसेस में, तो वो सर्च करने के लिए बहुत टाइम लगेगा, टाइम कंज्यूमिंग इसलिए है, time consuming to find a page to replace. ये जो पॉलिसी है इसमें बहुत गड़बड़ होती है, बहुत बच्चे बहुत मुश्किल से इसके क्वेश्चन सही से सॉल्व कर पाते हैं, तो प्रैक्टिस बहुत कर लेना खूब सारी, वरना गड़बड़ हो जाएगी, है ना। चलो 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 अब आगे बढ़ते हैं और अगली पॉलिसी देखते हैं, लीस्ट रिसेंटली यूज्ड। अब एक चीज तो हमने देखी कि हम फ्यूचर नहीं देख सकते, ठीक है, मिनिमम page fault चाहिए भी, मिनिमम page fault चाहिए, बट optimal पॉलिसी इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो optimal के अराउंड एक पॉलिसी बनाई गई कि चलो एक काम करते हैं, फ्यूचर रेफरेंसेस नहीं देख सकते हैं बट पास्ट के डेटा को यूज करते हैं, और पास्ट के डेटा में जो जो रेफरेंस अभी-अभी आए हैं, जिन जिन पेजेस को अभी-अभी सीपीयू ने यूज किया है उनको अभी-अभी रख लो, और जो बहुत देर से यूज नहीं हुए हैं उनको हटा दो, क्योंकि वो ऐसे पेजेस हैं जो इनएक्टिव हैं काफी देर से, इनका फिर रिक्वेस्ट अब वापस नहीं आएगा क्योंकि इनके प्रोग्राम का पार्ट अब हो गया, रन हो गया।
तो एलआरयू पॉलिसी इंप्लीमेंट की गई जो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेबल थी, और इसमें कहा गया कि आप फ्यूचर नहीं देख सकते, कोई बात नहीं, पास्ट ही देख लो, और पास्ट में जो जो पेज अभी अभी रेफर हुए हैं उनको रख लो, जो बहुत देर से रेफर नहीं हुआ है उसको हटा दो। तो ये क्या कहता है एलआरयू पॉलिसी, किस पेज को रिप्लेस करेंगे? Replace a page, replace the page which has not been referred since longest period of time. तो जो पेज पास्ट में बहुत देर से यूज नहीं हुआ है उसे रिप्लेस कर दो। कोई पेजेस ऐसे होंगे ना जो अभी फ्रीक्वेंटली बार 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 रेफर हो रहे होंगे, तो उनको रख लेंगे, क्योंकि उनकी हो सकता है फ्यूचर में जरूरत ज्यादा है, क्योंकि अभी अभी रेफर हुए हैं तो हो सकता है आगे भी रेफर हो जाए। बहुत देर से कोई एक पेज रेफर ही नहीं हुआ था, उसको हटा देंगे, क्योंकि अब बहुत देर से अगर यूज नहीं हुआ है तो फ्यूचर में यूज होने की पॉसिबिलिटी भी कम बनती है। प्रैक्टिकली ये इंप्लीमेंटेबल है, बिल्कुल है, और प्रैक्टिकल सिनारियो में ये बहुत कम क्या देती है, page faults देती है। तो it provides very minimal, minimum नहीं कह सकते, minimal number of page faults, या पेज, page fault रेट लिख देते, minimal page fault rate in practical scenario, in practical. ठीक है, चलिए कैसे काम करती है एल्गोरिदम देख लेते हैं। वही सेम एग्जाम्पल, अभी देखो ये एग्जाम्पल एक छोटा एग्जाम्पल है, नॉर्मल वाला, रियल वाला एग्जाम्पल नहीं है। रियल वाले एग्जाम्पल में एक्चुअल में ऐसा होता है कि पेज फॉल्ट्स कम ही आते हैं, है ना। चलिए तो देखते हैं कैसे काम करता है। वही तीन फ्रेम्स हैं, सारी इनिशियली एम्प्टी है, रेफरेंस ये दे रखी है। सबसे पहले रिक्वेस्ट आई वन की, page fault होगा, फ्री फ्रेम में लेके आ गए। टू के लिए page fault हुआ, फ्री फ्रेम में लेके आ गए। थ्री के लिए page fault हुआ, फ्री फ्रेम में लेके आ गए। फोर, फोर के लिए page fault हुआ, बिल्कुल हुआ, क्योंकि वो है नहीं मेन मेमोरी में। अब हम चेक करेंगे पास्ट में, तीन अभी अभी रेफर हुआ है, दो इस टाइम पे, वन इस टाइम पे। वन टू थ्री में से सबसे पहले, बहुत पहले किसका रेफरेंस हुआ था, वन का, तो वन को हटा दो, चार से रिप्लेस कर दो। फिर रिक्वेस्ट आई वन की, page fault हो गया। फोर अभी अभी रेफर हुआ, थ्री यहां रेफर हुआ, टू बहुत पहले रेफर हुआ था, तीनों में से टू बहुत पहले का रेफर्ड है तो उसको हटा दो।
टू के लिए वन और फोर को रखेंगे, थ्री को हटा देंगे। फाइव के लिए टू और वन को रखेंगे, फोर को हटा देंगे। वन page fault है, हिट हो गया, नहीं हुआ, page fault हिट हो गया। टू के लिए page fault नहीं हुआ क्योंकि वो मेन मेमोरी में है, हिट हो गया। थ्री के लिए अब डिफरेंस आएगा। आप बोलोगे सर फीफो और ये तो एक जैसा चल रहा है, तो अब डिफरेंस आएगा क्यों? क्योंकि जब रिपीटेड रिक्वेस्ट आती है किसी पेज की, तब समझ में आता है कि किस पेज को रिप्लेस किया जाए। ये रिपीटेड रिक्वेस्ट आई है वन टू की, तो हम देखेंगे थ्री जो है इसके लिए टू अभी अभी रेफर हुआ है, वन अभी अभी रेफर हुआ है, फाइव को रिप्लेस करेंगे क्योंकि फाइव जो है लॉन्ग टाइम से रेफर नहीं हुआ है, यूज नहीं हुआ है। तो हम थ्री के लिए फाइव को रिप्लेस करेंगे, यहां पे वन और टू को रख लेंगे। बस यही डिफरेंस था फीफो में और इसमें। फीफो पॉलिसी अगर हम जाएं तो इसी क्वेश्चन के लिए हम देखेंगे कहां गया भाई फीफो, ये रहा फीफो में थ्री के लिए हमने वन को रिप्लेस किया था। क्यों? क्योंकि वन पहले मेन मेमोरी में आया था, बट यहां पे वन और टू अभी अभी रेफर हो गए, यूज हो गए, तो इनको लीस्ट रिसेंटली यूज की कैटेगरी में नहीं, मोस्ट रिसेंटली यूज की कैटेगरी में आएंगे। अभी अभी रेफर हुए हैं तो अभी अभी में रिसेंट में ही रेफर्ड हुए हैं, इसलिए इनको रख लेंगे और जो बहुत पहले रेफर हुआ था उसे हटा देंगे। तो जिस पेज को बहुत पहले यूज किया था सीपीयू ने उसको हटाएंगे, फाइव को हटा दिया तीन से। फिर चार के लिए तीन और दो को रखेंगे, वन को हटाएंगे। page fault हुआ, फाइव है नहीं, थ्री और फोर को रख के टू को हटा दो। नंबर ऑफ page फॉल्ट्स कितने हुए? टेन, फीफो से ज्यादा हो गए, बट फिर भी इन जनरल प्रैक्टिकल सिनारियो में ये कम ही देता है आपको, टेन। ठीक है, ये आपके पास एलआरयू। एलआरयू का एडवांटेज क्या है? एफिशिएंट है प्रैक्टिकल सिनारियो में एक तो, फिर दूसरा है doesn't suffer from Belady's anomaly. Belady's anomaly भी नहीं होती इसमें, है ना, कि आप पेज फ्रेम्स बढ़ाओगे तो फॉल्ट बढ़ जाएंगे, ऐसा नहीं होता। बट डिसएडवांटेज है इसका इंप्लीमेंटेशन कॉम्प्लेक्स होता है। एक तो फाइंड करना कि कौन सा पेज रिप्लेस करना है, उसके लिए मेंटेन करना पड़ता है कि कब कौन सा पेज रेफर हुआ है, जो अभी अभी रेफर हुआ है उसको टॉप पे रखेंगे ताकि उसको ना हटाएं, है ना। जो पेज बहुत पहले रेफर हुआ तो उसको बॉटम में रखेंगे, उसको हटा देंगे खटाखट। तो इसके लिए मेंटेन करना पड़ता है, जो पेज बार बार यूज होता रहेगा उसको मेंटेन करनी पड़ेगी उसकी priority list, kind of stack आपको मेंटेन करना पड़ेगा, which is quite complex, expensive भी है, ऑफकोर्स टाइम लगता है और हार्डवेयर सपोर्ट भी चाहिए इसमें, इसको इंप्लीमेंट करने के लिए हार्डवेयर सपोर्ट भी चाहिए। ठीक है, चलिए अब ये क्वेश्चन है आपको, इस क्वेश्चन में बताना है कि optimal और एलआरयू पॉलिसी अगर हमने लगाई तो हमें कितने page fault होंगे, optimal के लिए कितने और एलआरयू के लिए कितने। जल्दी से इसको क्वेश्चन को सॉल्व करके और मुझे आंसर बता दीजिए।
हाँ जी, क्या आंसर आया? optimal के लिए आया सिक्स, बाकी lfu के लिए और बाकी लोग क्या कर रहे हो? सिक्स, optimal के लिए सिक्स। चार फ्रेम्स हैं, है ना, चार कंसीडर किया है ना, कंसीडर की है ना चार फ्रेम्स कि नहीं की?
जी चलिए बोथ सिक्स, चलो देख लेते हैं। optimal सबसे पहले पांच फ्री फ्रेम में फॉल्ट होके आ गया, फिर आया सेवन, फिर से फॉल्ट हुआ, फ्री फ्रेम में आ गया, फिर आया जीरो, फिर से फॉल्ट हुआ, फ्री फ्रेम में आ गया, फिर आया वन, ये भी फ्री फ्रेम में आ जाएगा, तो five seven zero and one, चार आ गए। फिर आया सेवन, ये तो हिट है भाई, फिर आया सिक्स, ये है नहीं तो page fault तो होगा। जी हाँ, अगर page fault होगा तो हमने चेक किया, सेवन को रखो, वन को रखो, जीरो को रखो, फाइव को हटाओ, फाइव बहुत पहले रेफर हुआ था, उसके बाद से रेफरेंस आया नहीं, तो सिक्स के लिए फाइव को हटा देंगे, ये आ जाएगा आपके पास पेज का अलाइनमेंट। फिर सिक्स के लिए हमने हटा दिया, सेवन के लिए फिर से हिट हो गया, फिर टू की रिक्वेस्ट आई, टू तो है नहीं हमारे पास मेन मेमोरी में, page fault होगी। अब page fault के लिए सेवन सिक्स वन जीरो को रखेंगे, नहीं नहीं सेवन सिक्स वन को रखेंगे, जीरो को हटाएंगे क्योंकि जीरो बहुत पहले रेफर हुआ था यहां पे, सेवन उसके बाद रेफर हो चुका है, तो सेवन सिक्स वन को रखो, जीरो को हटाओ, जीरो को हटाओ टू के लिए, सिक्स सेवन टू वन। अब वन की रिक्वेस्ट आई, वो तो हिट हो गया। अच्छा, मैं ये lfu पॉलिसी लगा दिया मैंने, ओहो मैंने lru लगा दिया इसमें, इसकी जगह lru लगा दिया, कोई बात नहीं, इस बार पे मैंने lru सॉल्व कर दिया, मैं lru सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है, मैंने optimal नहीं लगाया, मैंने lru लगा दिया। ओके, अभी lru लगा दिया, कोई बात नहीं। तो मैंने यहाँ पे किसके लिए, टू के लिए रिक्वेस्ट की थी, वन के लिए तो हिट हो जाएगा, page fault नहीं हुआ। फिर सिक्स आया, सिक्स के लिए भी page fault नहीं हुआ। फिर आया सेवन, उसके लिए भी page fault नहीं हुआ। फिर आया सिक्स, उसके लिए भी page fault नहीं हुआ। फिर आया वन, इसके लिए भी page fault नहीं हुआ। कितने आए page fault? चार दो छह। lru के लिए number of page faults six, number of page faults six. lru को यहां सॉल्व कर दिया मैंने, optimal यहां कर देता हूं, optimal को यहां कर लेते हैं। चलिए अब देखो चार के शुरुआत में जो आए हमारे पास वो तो फॉल्ट होंगे ही, फाइव सेवन जीरो और वन, ये यूनिक है, सबके लिए फॉल्ट हुआ और सब एक एक करके सेटल हो गए एक एक फ्रेम में, चार में चार page fault, और बिना कोई रिप्लेसमेंट के, बिना कोई टेंशन के वो अपने अपने फ्री फ्रेम में जाके सेटल हो गए। अब आया रिक्वेस्ट हमारे पास नेक्स्ट सेवन का, तो page fault नहीं होगा। फिर आया सिक्स का, page fault तो होगा, बट हम चेक करेंगे फ्यूचर में। सेवन यहां रिक्वेस्टेड है, फिर फाइव की रिक्वेस्ट नहीं है, फिर जीरो की रिक्वेस्ट भी नहीं है, वन की रिक्वेस्ट है, तो सेवन और वन की रिक्वेस्ट है, फाइव जीरो की रिक्वेस्ट नहीं है। अब फाइव और जीरो में टाई हो गया, जिनकी रिक्वेस्ट नहीं है उनमें अगर टाई है तो पहले फीफो लगा दो, फाइव पहले आया, फाइव को रिप्लेस करो सिक्स से, तो सिक्स सेवन जीरो वन हो गया। अब सेवन फिर से page fault नहीं होगा, हिट हो गया। फिर आया टू, page fault होगा। अब टू के लिए किसको हटाएं? अब देखेंगे हम फ्यूचर में seven six one, seven six one तीनों की रिक्वेस्ट है, जीरो की है नहीं, जीरो को हटा देंगे टू के लिए, तो जीरो को टू के लिए हटा देंगे। फिर उसके बाद वन सिक्स सेवन तीनों की ही रिक्वेस्ट है और तीनों मेन मेमोरी में है, तो कोई page fault होगा ही नहीं, नो page fault. एक दो तीन चार और पांच, तो page fault कितने आए? इसमें भी छह आ गए, नंबर ऑफ page फॉल्ट्स छह आ गए। अच्छा page fault रेट बताओ जल्दी से कितना आया? page फॉल्ट्स तो छह आए, page fault रेट कितना आया? Page fault रेट कितना आ रहा है? सिक्स आउट ऑफ कितने रेफरेंसेस है? तीन, तीन छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह और एक तेरह। थर्टीन रेफरेंसेस में से सिक्स हिट हुए, सिक्स आउट ऑफ थर्टीन। अब देखो हमने कल या लास्ट क्लास में कोई क्वेश्चन सॉल्व किए थे जिसमें page fault रेट दे रखा है, मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम दे रखा है और फिर page fault सर्विस दे रखी है और आपसे पूछा है इफेक्टिव मेमोरी एक्सेस टाइम निकालो। क्या ऐसा कोई क्वेश्चन सॉल्व किया था हमने? किया था ना? तो उस क्वेश्चन को इसके साथ में मर्ज करके एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बनाया जा सकता है। कैसे? कि आपको पहले तो ये रिक्वेस्ट सीक्वेंस दे दी, फिर बोले कि page fault रेट यहां से निकालो। जब page fault रेट निकल जाएगा तो फिर क्या करोगे? फिर आपसे ये पूछा जाएगा कि आप बताओ इफेक्टिव मेमोरी एक्सेस टाइम कितना आया। तो page fault रेट को यूज करो, फिर मेन मेमोरी के access time, page fault service time सबको यूज करो और फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल दो। तो एक स्टेप तो ये आ गई page fault रेट निकालने की, उसके बाद का स्टेप कल के लास्ट क्लास के क्वेश्चंस में था वो सॉल्व कर लेना। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे का एक और प्रश्न देखते हैं। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से इसको सॉल्व कर दो, बहुत सिंपल सा प्रश्न है। बताओ आंसर बताओ। Good evening Himanshu ji, very good evening, very very good evening.
session को लाइक कर दो यार और इसका उत्तर बता दो जल्दी से। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अभय कुमार जी का उत्तर आया है पांच, बाकी लोगों के भी उत्तर आ जाने दीजिए, फिर देखते हैं। एक ही आंसर आया, चलो बाकी लोग भी दो यार। पांच, पांच, विशाल का आंसर आया है पांच। Virtual memory system has only two page frames which are initially empty. Using demand paging, the following sequence of page reference is passed through the system. ये रहा minimum possible page number of, uh, number of page faults. Minimum possible number of page faults. Algorithm का नाम नहीं दे रखा है, क्या करें? एल्गोरिदम का नाम नहीं दे रखा है, क्या करें? कौन सी एल्गोरिदम लगाएं? मिनिमम page faults हमारे पास optimal में आ सकते हैं। क्या सर optimal के अलावा दूसरी एल्गोरिदम नहीं ला सकती? ला सकती। अभी तो थोड़ी देर पहले देखा कि lfu ने भी छह लाया, बट छह से कम किसी में नहीं आएगा। अगर optimal में सिक्स आया तो optimal से कम किसी में नहीं आएगा, और दूसरी एल्गोरिदम सेम ले आ सकती है किसी रेफरेंस के लिए, बट इससे कम किसी में नहीं आएगा। मिनिमम पूछा, optimal लगाओ, काम खत्म करो। Nine page fault, eight page fault, दोनों फ्रेम भर गई। सेवन, सेवन के लिए हमने रेफरेंस देखा फ्यूचर का, एट अभी अभी आया है, नाइन को रिप्लेस कर दो, page fault हो गया, बट एट के लिए फिर फॉल्ट नहीं होगा। फिर सेवन के लिए भी कोई फॉल्ट नहीं हुआ। फिर नाइन आया, नाइन के लिए हम देखेंगे सेवन यहां रेफर्ड है, एट यहां रेफर्ड है, सेवन और एट में से सेवन फ्यूचर में अभी अभी में है, एट बहुत दूर है, तो एट को रिप्लेस करो नाइन से, page fault आया, ठीक है, बट सेवन के लिए फिर नहीं आएगा। फिर नाइन के लिए फिर से नहीं आया, फिर एट के लिए फिर से आया। नाइन को रख लेंगे, सेवन को हटा देंगे क्योंकि नाइन रेफर में है, फ्यूचर में है, तो नाइन को रख के सेवन को हटाएँगे। एट, अरे अरे एट और नाइन, page fault हुआ था एट के लिए, नाइन के लिए नहीं होगा। कितना page fault हुए? तीन, दो, पांच, बस। Number of page fault, answer is five. Hit कितना हुआ? तीन, पांच, पांच हिट हो गया, पांच मिस हो गया। बहुत शानदार। चलो कुछ लोगों ने तो आंसर दिए, अच्छी बात है, बाकी लोग भी कर लो। ये लगता इजी है, बट जब इंप्लीमेंटेशन की बारी आती है मिक्स हो जाते हैं। अरे सर ये पेज आपने रिप्लेस क्यों किया, ये वाला कैसे रिप्लेस होगा, यही क्यों रिप्लेस हुआ एंड ऑल, ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपके माइंड में आएँगे। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे पता नहीं चलेगा कि कहाँ गड़बड़ हो सकती है। करो, प्रैक्टिस करो जितना ज्यादा हो सके। अब आता है most recently used. Most recently used कहता है कि आपको वो पेज को रिप्लेस करना है जो अभी अभी रेफर हुआ है, सबसे रीसेंट में रेफर जो हुआ है उसको रिप्लेस करो। क्या कहता है? रीसेंट में जो रेफर हुआ है उसको रिप्लेस करो। Replace the page which has been referred most recently. सबसे रीसेंट में कौन सा पेज सीपीयू ने यूज किया है उसको रिप्लेस करो। ये एलआरयू का जस्ट उल्टा है। एलआरयू में हम किस पेज को रिप्लेस करते हैं? जो बहुत देर पहले यूज हुआ था उसके बाद नहीं हुआ है ना। और एमआरयू में किसको रिप्लेस करते हैं? जो सबसे अभी अभी रिसेंट में रेफर हुआ है उसको, उसको रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, अब अगर ऐसा है तो यही एल्गोरिदम को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं तीन फ्रेम के साथ। आप लोग ट्राई करोगे एक बार? Will you try this once? चलो एक बार ट्राई करो आप लोग कि क्या आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हो मेरे बिना बताए या नहीं। एक बार ट्राई करके बताओ, एक बार ट्राई करके बताओ, देखो तो सही क्या आता है। बताओ बताओ बताओ, कितने नंबर ऑफ page फॉल्ट्स हो रहे हैं?
चलिए सेवन आंसर दिया है अंजलि और वर्षा ने, एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले तीन फ्रेम्स हैं, वन के लिए रिक्वेस्ट आया page fault हुआ, टू की रिक्वेस्ट आई page fault हुआ, फ्रेम्स खाली खाली फ्रेम्स में लेके आ जाएँगे इनको। फिर थ्री के लिए रिक्वेस्ट आया, इसको भी ले आए। फिर फोर की रिक्वेस्ट आई, तीन को रिप्लेस करेंगे क्योंकि ये सबसे रिसेंट में रेफर हुआ है, जो रिसेंट में रेफर हुआ है उसी को ही रिप्लेस करेंगे। वन के लिए फोर को रिप्लेस करेंगे क्योंकि अभी अभी रेफर हुआ है, जो सबसे रिसेंट में सीपीयू ने यूज किया है उसको रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, अरे क्यों रिप्लेस करेंगे, वन के लिए तो हिट हो जाएगा यार, वन तो है ऑलरेडी, टू भी है। फाइव, फाइव के लिए किसको रिप्लेस करेंगे? फाइव के लिए जो अभी अभी यूज हुआ है उसे रिप्लेस करेंगे। फाइव के लिए अभी अभी जो यूज हुआ है उसको रिप्लेस करेंगे। कौन यूज हुआ है? टू, टू यूज हुआ है उसको रिप्लेस करो फाइव के लिए, तो वन, फाइव और फोर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर वन नो page fault, वो तो है मेन मेमोरी में ऑलरेडी, है ना। फिर टू, टू के लिए page fault होगा, जी हां होगा। किसको रिप्लेस करेंगे? जो अभी अभी यूज में आया है। कौन? वन, वन अभी अभी यूज में आया, टू उसको हटा देगा, तो टू, फाइव और फोर। थ्री के लिए जो अभी अभी यूज में आया उसको हटाओ, जो अभी अभी यूज में आया है टू उसके लिए हटाएँगे तो ये आ जाएगा। फोर के लिए कोई page fault नहीं, फाइव के लिए कोई page fault नहीं। नंबर ऑफ पेज फॉल्ट्स कितने हुए? चार, तीन, सात, सेवन पेज फॉल्ट्स होंगे। विशाल जी एक बार चेक करो कहां गड़बड़ हो गई। Number of page faults is equal to seven, most recently used. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे हमारी नेक्स्ट क्लास जो होगी, नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे आगे की एल्गोरिदम्स को, कौन-कौन सी मैंने आज सारी नहीं कराई, क्यों? सिर्फ इसी रीजन से क्योंकि मैं चाहता था कि थोड़ा सा आपको टाइम दिया जाए। तो हम last in first out LIFO देखेंगे अगली क्लास में, और ये फ्रीक्वेंसी बेस्ड एल्गोरिदम देखेंगे दो, और फिर स्टार्ट करेंगे फाइल सिस्टम को। तो कल की जो क्लास होगी इन तीनों चीज के अराउंड होगी, और फाइल सिस्टम हम स्टार्ट कर देंगे कल की क्लास में। फाइल सिस्टम से जितना हमें डिस्कस करना है उतना ही करेंगे। फिर अगले सेशन में हम आखिरी में शेड्यूलिंग देखेंगे डिस्क के रिक्वेस्ट की, और फिर खत्म। डिस्क रिक्वेस्ट शेड्यूलिंग के पहले अगर आप लोगों ने सीओए नहीं पढ़ा है तो उसमें मैग्नेटिक डिस्क का कंसेप्ट पढ़ के आइएगा, क्योंकि वो बहुत जरूरी है। बिना उसके आपको नहीं समझ में आएगा डिस्क, डिस्क नहीं समझ में आएगा, शेड्यूलिंग नहीं समझ में आएगी अगर आप लोगों को मैग्नेटिक डिस्क नहीं पता है, प्लेटर नहीं पता है, सिलेंडर नहीं पता है एंड ऑल।
ठीक है, चलिए कल सुबह सीओए की क्लास होगी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की, वो लास्ट क्लास होगी और उसके बाद operating system के क्वेश्चंस स्टार्ट हो, हो जाएंगे और वो भी छह से सात सेशंस में हम खत्म करेंगे। जी हाँ, और एक और सेशन आज रात में रखा है 9:30 पीएम पे, और वो सेशन है कि आपके अगले 50 दिन का शेड्यूल क्या होना चाहिए और रूटीन कैसा होना चाहिए, आप कितनी बजे क्या करेंगे, टेस्ट कब लिखेंगे, कितनी बजे लिखेंगे, किस तरीके से आपकी शेड्यूलिंग होगी और रूटीन बनेगा, वो हम देखेंगे, है ना। चलिए, तो आज का सेशन तो समाप्त हुआ, बट आप लोगों के लिए कुछ इंफॉर्मेशन है। पहली इंफॉर्मेशन ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो फ्री मॉक टेस्ट के लिए, AIMT के लिए, इसके लिए एनरोल कर दो। ये टेस्ट का बहुत बहुत बेनिफिट होगा क्योंकि इसमें ना डिटेल्ड एक तो आपको परफॉर्मेंस रिपोर्ट मिलेगी, ऊपर से ऑल इंडिया रैंक भी पता चलेगी। इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, आप जाएं और इस कोड को यूज करके और लगा लें। अगर आप लोग gate 24 का भी तैयारी कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि पहले 23 दे दें उसके बाद तैयारी करें, आपको मॉक टेस्ट लिख के पता चल जाएगा कि आपकी रैंक किसके अराउंड आएगी एग्जाम में। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अच्छी प्रिपरेशन करना चाहते हो, बहुत अच्छी, और आप चाहते हो कि आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिले टॉप एजुकेटर्स की लाइव क्लासेस का, प्लस की सेशंस आप ले सकते हैं, आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत बड़े ऑफर के साथ में ये अवेलेबल है। प्राइस ड्रॉप पहले और उसके ऊपर से डिस्काउंट, दोनों मिला के ये कोड लगा के आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिल जाएगा। ये Subscription सिर्फ इतने में देख सकते हो, फिफ्टीन मंथ का Subscription इतने में मिलेगा, 24 प्लस 3 27 मंथ का Subscription इतने में मिलेगा, प्लस का आइकॉनिक भी बहुत बहुत कम कीमत पे अवेलेबल है। ये कोड लगाने से डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा। अगर आप gate 24 ही स्टार्ट कर रहे हैं अभी से, तो नई बैच भी आप लोगों के लिए स्टार्ट होने वाली है, और ये बैचेस कब से स्टार्ट होंगी? 21 दिसंबर से। 24 gate के लिए, 25 gate के लिए, दोनों के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों में स्टार्ट हो रही है। बस याद रखिएगा कोड VDEEP10, ताकि आपको 10% के डिस्काउंट के साथ मेरा पर्सनल गाइडेंस भी मिल जाए। अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो उसका भी Subscription अवेलेबल है, 4 महीने और 12 महीने और 24 महीने का। इसके लिए आपको लाइट Subscription पे सिलेक्ट करना होगा और ये कोड लगाने से इस पे भी डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। इसको लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, टर्न ऑन कर लीजिएगा नोटिफिकेशन। मिलते हैं आपसे आज रात 9:30 बजे वाले सेशन में। तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Happy learning, bye bye.